हेलो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग PSIR का 2024 का जो मेन एग्जामिनेशन का पेपर हुआ है, हम लोग उसके बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। थोड़ा लेट डिस्कशन हुआ due to health issues, health problems. तो हम लोग पहले पेपर वन की चर्चा करेंगे, फिर इसके बाद पेपर टू की चर्चा करेंगे। तो ओवरऑल पहले हम लोग पेपर वन देख लेते हैं। और पेपर एज यूजुअल टफ नहीं कहा जा सकता, कठिन नहीं कहा जा सकता। पेपर बहुत आप गेस नहीं कर सकते यूपीएससी के पेपर को, क्योंकि यूपीएससी कहता है कि हम कोई पैटर्न सेट नहीं होने देंगे। तो कोई ट्रेंड या कोई पैटर्न यूपीएससी सेट नहीं होने देना चाहता। लेकिन फिर भी अगर आपने सिलेबस की अच्छी समझ विकसित की है, आपने टॉपिक को अच्छे से समझ रखा है, बढ़िया तरीके से रिवीजन कर रखा है, तो आपको पेपर करने में कहीं कोई समस्या नहीं आई होगी या समस्या नहीं आएगी। समस्या तभी आती है जब पढ़ने के बाद अच्छे से रिवीजन नहीं हो पाता, तो एग्ज़ाम में रिकॉल नहीं हो पाता, और रिकॉल नहीं होगा तो आप आंसर कर नहीं पाएंगे। तो अगर अच्छे से रिवीजन किया है, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस की है, तो पेपर बहुत अच्छा था ऐसे बच्चों के लिए। हाँ, ये बात अवश्य है कि आपको थोड़ा अपने माइंड को अप्लाई तो करना ही पड़ता है आंसर राइटिंग के लिए, लेकिन जो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि कंपलसरी क्वेश्चन है, आ, सिंपल सा क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखने के लिए आता है हर साल। तो पहला क्वेश्चन वन फिफ्टी वर्ड में लिखना होता है। हमने पहले भी कहा है कि वर्ड लिमिट को अप्रोच करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि three hundred three thousand seven hundred fifty words हमें लिखने हैं तीन घंटे में, और वो इतना आसान नहीं होता। तो हमें क्रक्स लिखना है, जो प्रश्न पूछा गया है उसकी सारी बात हमें लिखनी है, कम से कम शब्दों में हमें लिखने की कोशिश करनी है हर आंसर को। तो राजनीति विज्ञान का व्यवहारवादी उपागम, तो हम लोग जानते हैं जब राजनीतिक सिद्धांत पढ़ते हैं कि राजनीति विज्ञान का जो व्यवहारवादी उपागम है वो राजनीति विज्ञान के परंपरागत उपागम की असफलता की प्रतिक्रिया की उपज है। तो इसी को ध्यान में रख करके लिखना है। क्या लिखेंगे हम लोग व्यवहारवादी उपागम में टिप्पणी पर बताएंगे कि भाई जो परंपरागत उपागम था उस परंपरागत उपागम सफल नहीं रहा है। डेविड ईस्टन ने सबसे पहले ये सवाल उठाया और डेविड ईस्टन ने व्यवहारवाद के जन्म की घोषणा की। क्यों? क्योंकि जो परंपरागत उपागम था वो राजनीति विज्ञान के आदर्शात्मक पहलू या दार्शनिक पहलू पर ज़्यादा बल दिया करता था, अर्थात क्या होना चाहिए पर ज़्यादा फोकस था। जबकि राजनीति विज्ञान का सबसे अच्छा अध्ययन तब होगा जब इस बात पर ज़्यादा फोकस किया जाए कि क्या कुछ घटित हो रहा है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए राजनीति विज्ञान के व्यवहारवादी उपागम की घोषणा डेविड ईस्टन के द्वारा की गई।
डेविड ईस्टन ने कहा कि व्यवहारवाद के अंतर्गत जो राजनीति विज्ञान का अध्ययन है वो अंतर्विषयी होना चाहिए, इंटरडिसिप्लिनरी होना चाहिए। इसका अर्थ यह है कि अलग-अलग शास्त्रों से संकल्पनाएं ग्रहण की जाएं और राजनीति विज्ञान के अध्ययन को और अधिक समृद्ध बनाया जाए। ऐसा ना हो कि राजनीति विज्ञान को अलग रखें, समाजशास्त्र को अलग रखें, विधि को अलग रखें, सारे विषयों से राजनीति विज्ञान को कनेक्ट करें और कनेक्ट करके और राजनीति विज्ञान के ज्ञान का आ, उसकी व्यापकता का संवर्धन करें। तो अंतर्विषयी अध्ययन को प्रोत्साहन दिया गया, लॉजिकल पॉजिटिविज्म पर फोकस किया गया, तार्किक प्रत्यक्षवाद पर फोकस किया गया। इसलिए क्योंकि ये माना गया कि जो राजनीति विज्ञान का अध्ययन है वो मूल्यों से अलग हट करके तथ्यों के आधार पर किया जाना चाहिए, फैक्ट के बेस पर किया जाना चाहिए, तर्क के आधार पर किया जाना चाहिए। तो मूल्यों को लॉजिकल पॉजिटिविज्म ये मूल्यविहीन दृष्टिकोण की बात करता है एक तरीके से, यानी मूल्यों की उपेक्षा हो और तथ्य और तर्कों पर बल दिया जाए, इस बारे में बल देता है, इस बारे में अध्ययन को प्रेरित करता है। एक तरीके से अध्ययन में वैज्ञानिकता लाने का प्रयत्न है। ये राजनीति विज्ञान के अध्ययन को साइंटिफिक बनाने का प्रयास है। तो साइंटिफिक कैसे बनाया जाए? वैसे तो वैल्यूलेसनेस नहीं होनी चाहिए, लेकिन व्यवहारवाद में कहा गया कि इसे वैल्यू से दूर रखा जाए और तथ्य और तर्क इनके आधार पर अध्ययन किया जाए। निर्णय, निर्णय लेने की इकाइयाँ, व्यवहार, यानी जितने भी व्यवहार के घटक हैं, जैसे निर्णय लेना है, नेतृत्व लेना है, शक्ति संभालना है, ये सब व्यवहार के घटक हैं। तो इन पर फोकस किया गया कि इन सब पर फोकस किया जाए, इन सब पर अध्ययन किया जाए। हालांकि डेविड ईस्टन को एक दशक के बाद ये समझ में आया कि वैज्ञानिकता, वैज्ञानिक अध्ययन करने की प्रवृत्ति पर आवश्यकता से अधिक बल देने के कारण राजनीति विज्ञान का जो व्यवहारवादी उपागम है वो भी उद्देश्य में सफल नहीं हो पा रहा है, क्योंकि भटकाव आ जा रहा है, क्योंकि मूल्यविहीनता आ जा रही है। परिणाम स्वरूप उन्होंने व्यवहारवादी उपागम के बाद उत्तर व्यवहारवाद की भी घोषणा की सेवेंटीज़ के दशक में, सत्तर के दशक में, और उत्तर व्यवहारवादी उपागम का प्रतिपादन फिर से डेविड ईस्टन के द्वारा किया गया, जिसमें कि वैल्यू पर भी बल दिया गया, वैज्ञानिक अध्ययन को जारी रखा गया, लेकिन जो वैल्यूलेसनेस की बात की गई थी, मूल्य की उपेक्षा की बात की गई थी, फिर उत्तर व्यवहारवाद में मूल्यों को भी संयुक्त कर लिया जाता है। तो ये घटक हैं, ये फैक्ट हैं जो व्यवहारवादी उपागम के पॉइंट हैं। यही चार पाँच छः पॉइंट आप, वैसे तो सात बातें ईस्टन ने बताई हैं, लेकिन अगर आप इन बातों को एक्सप्लेन कर देते हैं तो इतना एनफ है लिखने के लिए। राज्य का बहुलवादी सिद्धांत, राज्य के सिद्धांतों में हम लोग पढ़ते हैं, राज्य का बहुलवादी सिद्धांत ये मानता है कि राज्य एक तरीके का एसोसिएशन है, जैसे हर तरीके के एसोसिएशन होते हैं, संघ होते हैं, जैसे मजदूर संघ है, श्रमिक संघ है, व्यापारियों का संघ है, कर्मचारियों का संघ है, जैसे तरह तरह के एसोसिएशंस बनते हैं, बहुलवादी कहता है, उसी तरीके से बहुलवादी सिद्धांत कहता है जैसे तरह तरह के एसोसिएशन होते हैं उसी तरीके से स्टेट भी एक तरीके का एसोसिएशन है। लेकिन स्टेट बाकी तरीके के एसोसिएशन से भिन्न कैसे है? वह बाकी तरीके के एसोसिएशन से भिन्न इसलिए है क्योंकि बाकी एसोसिएशन के बीच जो विवाद होंगे, जो समस्याएं उत्पन्न होंगी, उन विवाद और समस्याओं को सुलझाने के लिए भी एक एसोसिएशन होना चाहिए। स्टेट ऐसा ही एसोसिएशन है, इसलिए स्टेट बाकी एसोसिएशन जैसा ही है। बहुलवादी सिद्धांत है, प्लूरलिस्ट थ्योरी है कि और बाकी एसोसिएशन जैसा ही है, लेकिन उनमें से इसका स्थान श्रेष्ठ है क्योंकि ये सभी के बीच विवादों का समाधान करेगा, शांति की स्थापना करेगा, जो भी राज्य के कर्तव्य हैं वो सारी जिम्मेदारियां निभाएगा। इसी को पॉलीआर्की कहते हैं। डाल और लिंडब्लूम ने इसको पॉलीआर्की की, पॉलीआर्की का नाम दिया है। लास्की, मैकाइवर, ये सब इसी विचारधारा के समर्थक माने जाते हैं, इसी दृष्टिकोण के समर्थक माने जाते हैं राज्य के बहुलवादी सिद्धांत के। अब जब राज्य का बहुलवादी सिद्धांत है, एक से अधिक घटक है, एक से अधिक एसोसिएशन है, स्टेट भी एक तरीके का एसोसिएशन है, तो सॉवरेंटी कहाँ होगी, संप्रभुता कहाँ होगी? तो स्वाभाविक सी बात है राज्य के पास नहीं होगी। तो बहुलवादी सिद्धांत कहता है कि संप्रभुता राज्य में निहित नहीं होती, तो संप्रभुता कहाँ होती है? विधि में होती है। लीगल सॉवरेंटी की बात करता है ये राज्य का बहुलवादी, स्टेट सॉवरेंटी की बात नहीं करता, लीगल सॉवरेंटी की बात करता है। तो ये बहुलवादी सिद्धांत हो गए। क्रांति पर लॉक के विचार, तो लेजिटिमेट रेजिस्टेंस लॉक कहते हैं। हम लोग जानते हैं लॉक उदारवाद के जनक हैं, बहुत कुछ जानते हैं, बहुत कुछ पढ़ते हैं लॉक के बारे में, लेकिन यहाँ केवल क्रांति के बारे में पूछा गया है तो हम लोग केवल क्रांति को ही फोकस करके चर्चा करेंगे। हम लोग जानते हैं कि लॉक के विचार जो ब्रिटेन की रक्तहीन क्रांति थी 1688 की, जिसे महान क्रांति भी कहा जाता है, ग्रेट रिवोल्यूशन भी कहते हैं, लॉक के विचार उस महान क्रांति से काफ़ी प्रभावित रहे, रक्तविहीन क्रांति से काफ़ी प्रभावित रहे। तो क्रांति ने, लॉक ने जो अपने क्रांति का विचार प्रतिपादित किया है वो एक तरीके से लेजिटिमेट रेजिस्टेंस का विचार है, लेजिटिमेट रेजिस्टेंस का विचार है। कैसा विधिपूर्ण प्रतिरोध का विचार है, कैसा विधिपूर्ण प्रतिरोध होना चाहिए राज्य, इसके लिए लॉक राज्य की कल्पना करते हैं कि भाई राज्य एक समझौते के जरिए उत्पन्न होता है, समझौता राज्य और लोगों के बीच है। अब राज्य के लिए सरकार बनाई जाती है। सरकार क्या है? सरकार एक तरीके की ट्रस्टी है, न्यासी है, जो लोगों के हित के लिए कार्य करती है। अब सरकार अगर लोगों के हित के लिए कार्य न करे तो जिन उद्देश्यों के लिए सरकार बनाई गई है, ट्रस्टीशिप सौंपी गई है, अगर सरकार उन उद्देश्यों के लिए कार्य न करे तो तो फिर लोगों को ये अधिकार है कि वो लेजिटिमेट रेजिस्टेंस करें, विधिपूर्ण प्रतिरोध करें। इसका मतलब है कि वह प्रतिरोध शांतिपूर्ण होना चाहिए, जैसे इंग्लैंड में हुआ सोलह सौ अट्ठासी में हुआ। अगर यह शांतिपूर्ण प्रतिरोध नहीं इनिशियल स्टेज में सफल हो पाता है तो इसके लिए हम और कदम आगे बढ़ा सकते हैं, हम इस क्रांति को और ज़्यादा आगे ले जा सकते हैं, इसमें और सारे पहलू जोड़ सकते हैं। लेकिन जो प्रतिरोध है वह प्रतिरोध हमेशा विधिपूर्ण तरीके से हो या फिर यूँ कहें कि विधि परक उद्देश्य के लिए किया जाए। तो क्रांति का जो विचार है लॉक का, वो एक तरीके से लेजिटिमेट रेजिस्टेंस से निकलता है और सत्ता परिवर्तन की बात करता है कि इसी के माध्यम से सत्ता जो न्यासी के रूप में काम कर रही है लोगों के लिए, अगर वो लोगों के हित के लिए काम नहीं करती है तो वो बदली जा सकती है, परिवर्तित की जा सकती है। तो ये लॉक के विचार हो गए। उदारवाद का पतन, डिक्लाइन ऑफ लिबरलिज्म, हम लोग जानते हैं कि उदारवादी विचारधारा तीन रूपों में, एक शास्त्रीय उदारवाद, फिर मॉडर्न लिबरलिज्म, फिर नव उदारवाद। तो इन सब की व्याख्या यहाँ नहीं करनी है क्योंकि उदारवाद के पतन की बात कर रहा है, तो हम लोग सीधे आ जाते हैं कि उदारवाद अपने जन्म के बाद से अनेक चरणों से होकर गुजर गुजरता रहा और नव उदारवाद के रूप में उसका आधुनिक स्वरूप हमारे सामने आया। फ्रांसिस फुकुयामा ने जब the end end of history की बात की तो एंड ऑफ हिस्ट्री के माध्यम से उन्होंने कहा कि अब सारे प्रकार के विचारों विचारधाराओं का अंत हो चुका है और जो उदारवाद है उसने सारे विचारों पर विजय प्राप्त कर ली है, क्योंकि ये अब निर्विवाद विचारधारा के रूप में उभर कर सामने आई है। यानी एक तरीके से कहें तो उदारवाद की पराकाष्ठा को उन्होंने स्थापित कर दिया, जो जहां बाजार को प्रमुख भूमिका दी जाती थी। लेकिन बाजार को प्रमुख भूमिका देने वाले इस उदारवाद की मान्यताओं को समय-समय पर चुनौती भी दी जाने लगी। सबसे बड़ी चुनौती मिली 2008 की जो वैश्विक मंदी आई, उस वैश्विक मंदी के सामने, क्योंकि जब जब इस तरीके की घटनाएं जन्म लेती हैं, जैसे वैश्विक मंदी की घटना ने जन्म लिया, तो यह राज स्टेट के फेल्योर को दर्शाता है। अब और स्टेट के इस फेल्योर में चूंकि उदारवाद में निजी क्षेत्रों की भूमिका सर्वत्र प्रभावी रहती है, इसलिए एक तरीके से ये निजी क्षेत्रों के फेल्योर के रूप में सामने आता है, क्योंकि स्टेट अपने वेलफेयर स्टेट के रूप में नहीं है, बल्कि एक तरीके से बाजारवाद को प्रमुखता से स्थापित करने का घटक बना हुआ है। तो जो उदारवाद का विचार है वो वैश्विक मंदी के दौर में वो कमज़ोर होता हुआ साबित हुआ, क्योंकि जहाँ-जहाँ भी निजी क्षेत्र की भूमिका थी, बाज़ार का प्रभाव था वो सेक्टर कमज़ोर साबित होता हुआ नज़र आया और स्टेट को फिर आगे आना पड़ा जिससे कि वो स्थितियों को संभाल सके और फिर से स्थितियों को बहाल कर सके। लेकिन ऐसा नहीं है कि यह स्थिति एक ही बार आई। इसके बाद भी डैनी रोड्रिक ने लिखा neo liberal neo liberalism is dead, और उन्होंने अपने इस लेख के माध्यम से ये बताने की कोशिश की कि जो अब नव उदारवाद है अब वो कंटिन्यू नहीं रह सकता, अब वो अपनी प्रभावशीलता धीरे धीरे खो रहा है। इसके अलावा अलग अलग देशों में अलग अलग विचारों का उदय होने लगा, नए तरीके से राष्ट्रवाद का जन्म हुआ, वामपंथ विचार नए नए रूपों में नए रूपों में सामने आने लगा, दक्षिणपंथ विचार जन्म लेने लगा। इन सब विचारों में समाजवाद के विचार को भी प्रमुखता दी जाने लगी। अब जब समाजवाद की बात करेंगे तो वह बाजारवाद के ठीक विपरीत हो जाएगा, वो बाजारवाद से ठीक विरोधी हो जाएगा। तो इसने भी जो उदारवादी विचारधारा है, उदारवाद के विचार को नुकसान पहुंचाया, क्षति पहुंचाई। कोविड नाइन्टीन का जब दौर आया तो कोविड नाइन्टीन ने तो पूरी तरीके से ये दिखा दिया कि जो मार्केट मैकेनिज्म है, जो बाजार आधारित व्यवस्थाएं हैं, वो सफल साबित नहीं हो सकती, क्योंकि जहाँ जहाँ बाजार आधारित व्यवस्थाएं थीं वो पूरी तरीके से असहाय साबित होने लगी। लेकिन जहाँ स्टेट मैकेनिज्म ज़्यादा हावी था, जहाँ स्टेट बेहतर तरीके से रोल प्ले कर सकता था, तो स्टेट ने बेहतर तरीके से रोल प्ले किया और कोविड जैसी महामारी के दौरान प्राइवेट सेक्टर को सहायक के रूप में आना पड़ा और मेन रोल, मुख्य भूमिका स्टेट को ही निभानी पड़ी। अगर स्टेट मुख्य भूमिका में नहीं आता तो कोविड जैसी महामारी निजी क्षेत्रों के बस की नहीं थी या बाजार के वश का नहीं था कि वह उसे कंट्रोल कर पाते। तो स्टेट एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसके माध्यम से हम इस प्रकार की महामारियों का अंत कर पाए, अन्यथा न कर पाते। जबकि ये विचार नव उदारवाद के ठीक विपरीत है, उदारवाद के ठीक विपरीत है, क्योंकि उदारवाद कहता है लेस गवर्नमेंट मोर गवर्नेंस, कि सरकार रोल बैक करे अपने आप को, सरकार की भूमिका कम हो और निजी क्षेत्रों की भूमिका ज़्यादा हो। लेकिन विगत वर्षों में जो घटनाएं घटी, उन बढ़ती हुई घटनाओं ने स्टेट के रोल को प्रमोट किया है और निजी क्षेत्रों के रोल को कम किया है। इसके अलावा पूरे विश्व में अगर हम लोग देखें तो सिक्योरिटी के लिए बड़े-बड़े थ्रेट क्रिएट हो रहे हैं। आतंकवाद उसमें सबसे बड़ा थ्रेट है और ऐसी दशा में अगर इस आतंकवाद को कंट्रोल करना है तो और पूरे विश्व में शांति की स्थापना करनी है तो ये मैकेनिज्म केवल और केवल स्टेट के पास है, प्राइवेट सेक्टर के पास ये मैकेनिज्म नहीं है। तो ये सब लक्षण ऐसे हैं जो उदारवाद के पतन की ओर ले जाते हैं।
शक्ति और आधिपत्य के बीच संबंध, power and hegemony, hegemony hegemony दोनों प्रोनाउंसिएशन किया जाता है। शक्ति क्या है? शक्ति किसी से कार्य कराने की क्षमता है कि हमारे पास पावर है तो हम किसी से कार्य करवा सकते हैं। और जो हेजेमनी है, आधिपत्य है, आधिपत्य क्या है? आधिपत्य एक तरीके से किसी के विचारों को प्रभावित करने की क्षमता है कि हम किसी के विचार को प्रभावित कर लेते हैं और वो हमारे प्रभाव में आ जाता है और हमारे अनुसार कार्य करने लगता है, तो ये आधिपत्य हो गया। तो शक्ति को हमेशा हार्ड माना जाता है और आधिपत्य को हमेशा सॉफ्ट एंगल से एक्सप्लेन किया जाता है, हमेशा सॉफ्ट तरीके से माना जाता है। जो स्टीवन ल्यूक्स हैं उन्होंने शक्ति को तीन रूपों में बताया। उन्होंने कहा शक्ति एक तो निर्णय लेने की शक्ति के रूप में होती है, दूसरा एजेंडा निर्धारित करने की शक्ति के रूप में होती है, तीसरा विचारों को प्रभावित करने की शक्ति के रूप में होती है। तो जो निर्णय लेने की पावर के रूप में है, एजेंडा निर्धारित करने के रूप में है, ये तो हार्ड पावर हो गई शक्ति का जो रूप है। और जो विचारों को प्रभावित करने वाली जो शक्ति है, विचारों को जो प्रभावित करने वाली शक्ति है, वो बेसिकली आधिपत्य हो गई, वह वो हेजेमनी हो गई। इस तरीके से शक्ति और हेजेमनी एक पॉइंट पर मिलते हुए नजर आते हैं कि लोगों को प्रभावित करना है। अब लोगों को प्रभावित कैसे करना है, इन तरीकों में भिन्नता है, इसमें अंतर है। लेजिटिमेसी दोनों में रहती है, वैधानिकता दोनों स्वरूपों में रहती है, लेकिन वैधानिकता के रूप बदल जाते हैं। जहां शक्ति में वैधानिकता का रूप हमेशा हार्ड होता है, हायरार्की है, बल प्रयोग है, आदेश देना है, वहाँ आधिपत्य में जो लेजिटिमेसी है, आधिपत्य में लेजिटिमेसी हमेशा स्वीकृत में निहित होती है कि लोग विचारों से प्रभावित हैं इसलिए एक्सेप्ट कर ले रहे हैं विचारों को, और जब विचारों को एक्सेप्ट कर लेंगे तो ऑब्वियसली आधिपत्य की स्थापना हो जाएगी। आगे चल करके ग्रामशी ने हेजेमनी पर सबसे ज़्यादा, सबसे प्रभावी और सबसे महत्वपूर्ण अध्ययन किया है। और हेजेमनी के बारे में ग्रामशी कहते हैं कि जो पूंजीवादी देश हैं, पश्चिमी देश हैं, उन्होंने पूरे विश्व और विशेषकर जो विकासशील देश हैं उन सब पर अपना हेजेमनी स्थापित करने का प्रयास किया है और ये सामाजिक सांस्कृतिक तौर पर स्थापित करने का प्रयास किया है, क्योंकि सामाजिक सांस्कृतिक विचार हैं और विचारों का आधिपत्य स्थापित करने का प्रयास किया है। और उस विचारों का आधिपत्य स्थापित करने का अर्थ यह है कि जैसा पश्चिमी देश करते हैं विकासशील देश वैसा ही फॉलो करने का प्रयास करते हैं। तो ये शक्ति और आधिपत्य दोनों बेसिकली लेजिटिमेसी से जुड़े हुए विषय हैं और इसमें लोगों से कार्य कैसे करवाया जाता है, लोग कैसे उसकी इच्छा के अनुसार कार्य करने लगते हैं, यही मुख्य बिंदु है। लेकिन एक हार्ड पावर और एक सॉफ्ट पावर के बीच, एक हार्ड पावर को दर्शाता है, दूसरा सॉफ्ट पावर को लेकर चलता है। अगला क्वेश्चन है, ये तो आ, हो गए टिप्पणी करने वाले क्वेश्चन। अब उपयुक्त उदाहरणों सहित राजनीतिक शब्द में निहित अर्थ को समझाइए। तो ये पॉलिटिकल की बात कर रहा है। हम लोग जानते हैं कि जो पॉलिटिक्स शब्द है ये पॉलिश शब्द से बना हुआ है। पॉलिश शब्द ग्रीक शब्द है, ग्रीक शब्द है, और ग्रीक शब्द में पॉलिस का मतलब होता है नगर राज्य। इसका मतलब है पॉलिटिक्स नगर राज्य की गतिविधि है। लेकिन जो पॉलिटिकल है ये पॉलिटिक्स से भिन्न है, ये पॉलिटिक्स की विशेषता बताता है। ये पॉलिटिक्स का एक तरीके से कह आप कह सकते हो ये एडजेक्टिव फॉर्म है। तो ये पॉलिटिक्स की विशेषता बताता है। कैसे बताता है पॉलिटिकल शब्द पॉलिटिक्स की विशेषता? अगर हम लोग प्रारंभ से देखें कि कैसे पॉलिटिकल शब्द पॉलिटिक्स की विशेषता बताता रहा है, तो शुरुआत प्लेटो के समय से होती है और प्लेटो पर्सनल और पॉलिटिकल में कोई भेद नहीं करते। उन्होंने स्त्रियों के साम्यवाद, संपत्ति के साम्यवाद के रूप में अपने विचारों का प्रतिपादन किया है और यहाँ पर्सनल और पॉलिटिकल यानी पर्सनल लाइफ और पॉलिटिकल लाइफ, पर्सनल स्फीयर और पॉलिटिकल स्फीयर में वो कोई भेद नहीं करते हैं। लेकिन जब अरस्तु ने अपना चिंतन दिया तो वो प्लेटो के इस चिंतन से सहमत नहीं थे। अरस्तु का मानना था कि जो पर्सनल स्फीयर है और पॉलिटिकल स्फीयर है वो अलग है। जो पॉलिटिकल स्फीयर है वो राज्य से जुड़ा हुआ है, वो पब्लिक गतिविधियां हैं, वो पब्लिक स्फीयर से जुड़ा हुआ है, सार्वजनिक गतिविधियों से जुड़ा हुआ है, राज्य से जुड़ा हुआ है। और जो पर्सनल स्फीयर है वो अलग है, वो व्यक्ति की अपनी निजी चीज़ें हैं, उनसे जुड़ा हुआ है। तो उन्होंने पर्सनल और पॉलिटिकल को भिन्न भिन्न माना। लेकिन इस यूनानी काल के बाद जब मध्य युग आया यूरोप में, तो मध्य युग में चीज़ें फिर चेंज हो गई। अब यहाँ पर राजनीतिक किसको कहा जाएगा, राजनीतिक किस चीज़ को माना जाएगा, इस बारे में कोई स्पष्ट मत नहीं था, क्योंकि चारों तरफ धर्म का प्रभाव था। अंधकार युग कहते हैं, डार्क एज कहते हैं, और पूरी की पूरी राजनीति धर्म के प्रभाव के अधीन थी। इसलिए जो धार्मिक कार्य था उसी को राजनीतिक मान लिया जाता था, जो राजनीतिक था उसी को धार्मिक मान लिया जाता था। तो राजनीतिक और धार्मिक में तो कोई भेद ही नहीं था। पंद्रहवीं शताब्दी तक तो ऐसी ही व्यवस्था रही। लेकिन इसके बाद जब मैकियावेली का आगमन आया एक आधुनिक चिंतन, आधुनिक चिंतक के रूप में, तो मैकियावेली ने पॉलिटिकल को एक नया आयाम प्रदान किया और उन्होंने धर्म से, रिलीजन से, रिलीजन से पॉलिटिक्स को उन्होंने अलग कर दिया और इस तरीके से एक पॉलिटिकल सेकुलर स्फेयर का निर्माण हुआ। पॉलिटिकल एक सेकुलर स्फेयर का निर्माण हुआ जो धर्म, रिलीजन की गतिविधियों से पूरी तरीके से भिन्न था। और यहीं से पॉलिटिकल को नए अर्थ और नए आयाम मिलने शुरू हो गए।
आज जो पॉलिटिकल शब्द है वो पॉलिटिकल शब्द इस नए अर्थों में ही जन्मा है, जो पर्सनल से पॉलिटिकल को भिन्न मान करके चलता है। हालांकि जब पर्सनल से पॉलिटिकल को भिन्न मान करके चलने वाला विचार लागू किया जाता है, जिसमें पर्सनल को एक व्यक्ति के निजी जीवन से जोड़ने का प्रयास किया जाता है, पॉलिटिकल को पब्लिक स्फेयर माना जाता है, सार्वजनिक गतिविधियां माना जाता है, स्टेट की गतिविधियां माना जाता है, तो जब इस तरीके का भेद किया जाता है तो नारीवादी आरोप लगाते हैं। वे कहते हैं कि जैसे ओकिन है, इन लोगों का ये मानना है कि इस तरीके का भेद इसलिए किया जाता है क्योंकि पर्सनल और पॉलिटिकल में भेद करके जो पितृसत्तात्मक सत्ता है उसे बनाए रखने का प्रयास किया जाता है। इसलिए जो परंपरागत तरीके से पर्सनल और पॉलिटिकल का भेद है वो पितृसत्तात्मक सत्ता को बनाए रखने के लिए है, क्योंकि जो पब्लिक स्फेयर है उस पब्लिक स्फेयर में पितृसत्तात्मक सत्ता ही हावी रही है। अगर ये भेद बना रहेगा, पर्सनल जीवन अलग रहेगा, तो पर्सनल जीवन में महिलाओं को अधिकार दे दिया जाता है कि भाई ये तुम्हारा क्षेत्र है, और जो पब्लिक स्फेयर है वो पुरुषों को कह दिया जाता है ये तुम्हारा क्षेत्र है। तो ये जो एक भेदभाव बनता है पर्सनल और पॉलिटिकल का, ये बेसिकली पितृसत्तात्मक सत्ता को बनाए रखने के लिए बनाया जाता है। जो नारीवादी हैं वो इसी तरीके का आरोप लगाते हैं। हालांकि जो हन्ना आरेंट, हैबरमास इस तरीके के जो चिंतक हैं वे पब्लिक स्फेयर को पब्लिक स्फेयर पर ज़्यादा फोकस करते हैं और वे पब्लिक स्फेयर का उल्लंघन नहीं करने की इजाज़त देते हैं। उनका मानना है कि अगर इस तरीके का उल्लंघन होगा तो फिर वो टोटलिटेरियनिज्म की तरफ चीज़ें चली जाएंगी। तो ये पॉलिटिकल शब्द का जो डिफरेंट डिफरेंट अप्रोच है वो हम लोगों ने समझा कि कैसे अप्रोप्रिएट इलस्ट्रेशन के साथ अलग अलग समय के साथ। अगला क्वेश्चन कह रहा है मार्क्सवाद एक क्रिया आधारित राजनीतिक सिद्धांत है जो अपने मूल सिद्धांतों के सख्त अनुपालन की बात करता है। अब देखो, मार्क्सवाद के बारे में हम लोग जानते हैं कि मार्क्स समाजवाद की स्थापना की बात करता है पहले स्टेज में, फिर साम्यवाद की स्थापना की बात करता है कि सारे मजदूरों एक हो जाओ और क्रांति करके समाजवाद और फिर अंत में साम्यवाद लेकर आओ। ये समरी है एक तरीके से। तो अब मार्क्स का ये जो पूरा का पूरा आ, विचार है, ये पूरा का पूरा चार विचार ये एक्शन ओरिएंटेड है, यही कह रहा है, एक्शन डिमांडिंग है, एक्शन डिमांडिंग है, जो स्ट्रिक्ट कंप्लायंस की बात करता है। लेकिन आ, अब व्यवहार में इसका स्ट्रिक्ट कंप्लायंस कैसा रहा है, इसी बात की हम लोग यहाँ पर इसी बात पर टिप्पणी करने जा रहे हैं, इसी बात पर कमेंट करने जा रहे हैं। तो मार्क्सवाद का जो विचार है वो पूंजीवाद के पूंजीवाद की व्यवस्था को ख़त्म करने के लिए लाया गया, क्योंकि पूंजीवाद एक विषमतापूर्वक या उदारवादी विचारधारा एक विषमतापूर्वक समाज की स्थापना का आ, पर बल देती है और इस कारण से मार्क्सवाद इस विषमतापूर्वक समाज को अंत करके एक समतामूलक समाज की स्थापना की बात करते हैं, जिसको समाजवाद और साम्यवाद के रूप में निरूपित करते हैं।
चूंकि समाज सर्वहारा और बुर्जुआ के बीच विभक्त हो जाता है, सर्वहारा यानी मजदूर, बुर्जुआ यानी पूंजीपति के बीच विभक्त हो जाता है, इसलिए मार्क्स विश्व के मजदूरों का आह्वान करते हैं कि तुम एक हो जाओ, तुम्हारी सत्ता ज़्यादा है, तुम्हारे पास पावर ज़्यादा है, तुम पूंजीपतियों की सत्ता को उखाड़ फेंकोगे और अपनी सत्ता स्थापित कर लोगे, समाजवाद आ जाएगा पहले स्टेज में। लेकिन अभी भी पूरी तरीके से परफेक्ट इक्वालिटी नहीं आएगी, तो परफेक्ट इक्वालिटी लाने के लिए एक स्टेज और आगे बढ़ना पड़ेगा, साम्यवाद लाना पड़ेगा। तो जो पहला स्टेज है, पहला स्टेज समाजवाद है, यानी वो मजदूरों का शासन है, और जो दूसरा स्टेज है वो सभी का शासन है, सभी का शासन है। तो पहले स्टेज में लोगों को काम मिलेगा, सबको काम करना होगा, जिसको काम नहीं मिलेगा उसको पैसा नहीं मिलेगा, सबको काम करना होगा और योग्यता के मुताबिक पैसा मिलेगा, काम के मुताबिक पैसा मिलेगा। जब साम्यवाद स्थापित होगा तो काम वहाँ भी सबको मिलेगा, लेकिन सबको आवश्यकता के मुताबिक पैसा मिलेगा। तो आवश्यकता के मुताबिक पैसा मिलेगा तो सबकी आवश्यकताएं ऑलमोस्ट सिमिलर होती हैं, तो एक तरीके से परफेक्ट इक्वालिटी की ओर हम लोग बढ़ जाएंगे, यानी साम्यवाद की ओर बढ़ जाएंगे। ये मार्क्स का एक सिद्धांत है। तो संक्षेप में मार्क्स के सिद्धांत को बहुत संक्षेप में इसको समझाएंगे जो हमने बात की। फिर ये कह रहा है जो अपने मूल सिद्धांतों के सख्त अनुपालन की मांग करता है। ऐसा क्यों कहा गया कि सख्त अनुपालन की मांग करता है? क्योंकि सख्त अनुपालन हुआ नहीं, बस इसी बात को बताना है। कैसे नहीं हुआ? मार्क्सवाद को सबसे पहले लागू करने का श्रेय लेनिन को जाता है। लेनिन ने रूस में बोल्शेविक क्रांति के जरिए या रूसी क्रांति के जरिए पहली बार साम्यवादी शासन की स्थापना की। लेकिन लेनिन ने मार्क्सवाद के नाम पे जिस शासन की स्थापना की वो मार्क्स के विचारों से दूर था, क्योंकि मार्क्स वर्गविहीन, राज्यविहीन समाज की स्थापना की बात करते हैं, दलविहीन समाज की स्थापना की बात करते हैं। जबकि 1917 की क्रांति के बाद जो शासन सत्ता की स्थापना हुई उसमें राज्य भी था, उसमें दल दल भी था, क्योंकि लेनिन ने साम्यवादी दल बनाया और साम्यवादी दल के माध्यम से शासन की स्थापना की, जबकि मार्क्स दल विहीन समाज की बात करते हैं। इसी तरीके से मार्क्स वर्ग विहीन समाज की बात करते हैं, लेकिन लेनिन ने जिस प्रकार से सत्ता की स्थापना की उसमें वर्ग तो बना ही रहा, इसलिए वर्ग विहीन समाज की स्थापना नहीं हो पाई। मार्क्स ने मजदूरों को लेकर के क्रांति का बिगुल छेड़ा कि भाई मजदूर इकट्ठे होकर के क्रांति लाएं, जबकि लेनिन ने केवल मजदूरों को नहीं बल्कि अन्य लोगों को भी साथ लेकर के और क्रांति का बिगुल बजाया। तो कुल मिलाकर के मार्क्स का जो विचार था मार्क्सवाद के नाम पर लागू हुआ, लेकिन वो स्ट्रिक्टली मार्क्स नहीं था, इसीलिए वो लेनिनवाद कहा जाता है कि लेनिन ने अपने तरीके से मार्क्स को लागू किया। दूसरा कंप्लायंस मार्क्स का देखने को मिला चीन में। चीन में माओ त्से तुंग ने मार्क्स के विचारों को लागू किया, लेकिन यहाँ भी मार्क्स के विचारों से पूरी तरीके से दूरी थी। दूरी इसलिए थी क्योंकि माओ त्से मार्क्स ने मजदूरों को इकट्ठा होकर के और आ, सत्ता परिवर्तन क्रांति की बात की थी, जबकि माओ का जो आ, जिसे माओवाद कहा जाता है, माओ का जो मार्क्सवाद था वो मार्क्सवाद नहीं था सही अर्थों में। क्यों? क्योंकि उन्होंने किसानों को लेकर के आंदोलन की शुरुआत की और किसानों को उन्होंने अपने आंदोलन का आधार बनाया। माओ ने भी राज्य विहीनता की बात नहीं की, वर्ग विहीनता की बात नहीं की, सारे पूंजीपतियों का विरोध भी नहीं किया। माओ का विरोध बाहरी पूंजीपतियों से ज़्यादा था, जो खुद के उनके आंतरिक पूंजीपति थे और समर्थक थे, उनके वो विरोधी नहीं रहे। तो इस तरीके से माओ ने भी जिस तरीके से शासन की स्थापना की, जिस तरीके से चीन में सत्ता परिवर्तन किया, क्रांति की, उस क्रांति में भी मार्क्स के विचारों के लक्षण दिखलाई नहीं पड़ते। तो मार्क्सवाद एक विचारधारा के रूप में तो बहुत अच्छी विचारधारा है, लेकिन व्यवहार में इसका अनुपालन बेहद कठिन है और यही कारण है कि मार्क्सवाद व्यवहार में लागू नहीं हो पाया जिन्हों जिन्होंने मार्क्सवाद को लागू करने की कोशिश की। इसीलिए इस सिद्धांत को यदि हमें लागू करना है तो इसके स्ट्रिक्ट मूल सिद्धांतों का सख्त अनुपालन करना होगा, तभी मार्क्सवाद सही तरीके से सफल हो पाएगा या तभी मार्क्सवाद की सही तरीके से स्थापना हो पाएगी। कहने का आशय यह है, जबकि व्यवहार में मूल सिद्धांतों का सख्त पालन नहीं रहा। लेनिन, माओ जैसे नेता जिन्होंने मार्क्सवाद को लागू करने की कोशिश की, वो मार्क्स के रास्ते से भटकते गए, दूर होते चले गए। टारगेट वही रहा, लक्ष्य वही रहा, लेकिन जो मॉडस ऑपरेंडी था वो डिफरेंट रहा सबका। अगला कहता है लोकतांत्रिक नागरिकता की समानता और नागरिकों की स्वतंत्रता के बीच संबंध की प्रकृति आर्थिक समानता से प्रभावित होती है। अंबेडकर जी भी कहते थे ये कि भाई आर्थिक समानता लानी पड़ेगी तभी समानता और स्वतंत्रता पूरी तरीके से स्थापित होगी। तो लोकतांत्रिक नागरिकता क्या है? लोकतांत्रिक नागरिकता का मतलब है कि डेमोक्रेटिक पैटर्न पर हमारी सिटीजनशिप कैसे है। इसका मतलब है कि ये अधिकार और कर्तव्यों से जुड़ी हुई है, हमारी जागरूकता से जुड़ी हुई है और हमारी सक्रिय और प्रभावी भागीदारी से जुड़ी हुई है। ऐसी है नागरिकता। तो अगर हम ऐसे नागरिक हैं समाज में, तो ऐसे नागरिकों की समानता और नागरिकों की स्वतंत्रता के बीच जो संबंध हैं वो कैसे निर्मित होंगे? स्वाभाविक सी बात है कि समानता का मतलब है कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सभी आधारों पर समानता की स्थापना की जानी चाहिए। और जब हम सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक सभी स्थानों पर समानता की स्थापना की बात करते हैं तो नागरिकों की स्वतंत्रता पर कहीं ना कहीं प्रहार होता हुआ दिखता है। इससे नागरिकों की स्वतंत्रता कम होती हुई दिखती है। इसलिए जो, और इसमें भी सबसे ज़्यादा जो नागरिकों की स्वतंत्रता प्रभावित होती है वो आर्थिक समानता के आधार पर प्रभावित होती है। आर्थिक समानता का मतलब है कि संसाधनों का न्यायपूर्ण वितरण सुनिश्चित किया जाएगा। संसाधनों के न्यायपूर्ण वितरण का मतलब है जैसे हमारे यहाँ जमींदारी खत्म की गई, सीलिंग एक्ट बनाया गया, भूमि सुधार कानून लागू किया गया। तो आर्थिक समानता का मतलब है कि संसाधनों का न्यायपूर्ण वितरण सुनिश्चित होगा, और जब संसाधनों का न्यायपूर्ण वितरण सुनिश्चित होगा तो संसाधनों पर जो व्यक्ति की स्वतंत्रता है वो प्रभावित होगी। इसलिए जब हम समानता की बात करते हैं तो हमें लोकतांत्रिक नागरिकता की समानता पर ध्यान देना होगा, जिससे कि प्रत्येक व्यक्ति लोकतांत्रिक नागरिकता के नाते वो प्रभावी तरीके से भागीदारी स्थापित कर सके, जिससे समाज में समानता, न्याय, स्वतंत्रता जैसे लक्ष्य को पूरी तरीके से प्राप्त किया जा सके। आर्थिक समानता इसमें सबसे बड़ा रोल प्ले करती है, महत्वपूर्ण घटक है, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा प्रहार हुआ है, जो सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, वो आर्थिक समानता को ही लेकर दिया जाता है, क्योंकि अगर आर्थिक समानता आएगी तभी बाकी क्षेत्रों में समानता की बात की जा सकती है। सामाजिक समानता है या राजनीतिक समानता है, आर्थिक समानता के बिना संभव नहीं है। इसका मतलब यह है कि अगर कोई बेहद गरीब है और कोई बहुत अमीर है तो क्या सामाजिक रूप से समान होगा? नहीं होगा। राजनीतिक रूप से समान होगा? नहीं होगा। तो अगर हम राजनीतिक समानता और आर्थिक और सामाजिक समानता की बात करते हैं तो आर्थिक समानता उसका मुख्य घटक है। आर्थिक समानता के बिना संपूर्ण समानता नहीं आ सकती और लोगों की स्वतंत्रता का संरक्षण नहीं किया जा सकता। समानता और स्वतंत्रता के बीच संबंधों को हमें आर्थिक समानता से ही तय करना होगा। अगला कहता है मानवाधिकारों पर बहस सार्वभौमिकता और सांस्कृतिक सापेक्षवाद दोनों की सीमाओं के बीच फंसी हुई है। टिप्पणी कीजिए। बात बिल्कुल ठीक है। हम लोग जानते हैं कि मानवाधिकार मनुष्य के प्रकृति प्रदत्त अधिकार हैं, जिन्हें अब लीगल स्टेटस अलग-अलग देशों में कानून के माध्यम से प्रदान किया गया है। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र का यूनिवर्सल डिक्लेरेशन किया गया है। तो ये कहता है कि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन यानी सार्वभौमिकता और सांस्कृतिक सापेक्षवाद, कल्चरल रिलेटिविज्म, इन दोनों की सीमाओं के बीच फंसा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो मानवाधिकारों की सार्वभौमिकता है वो ये कहती है कि पूरे विश्व में सभी के मानवाधिकार एक जैसे होने चाहिए, सभी मनुष्यों के मानवाधिकार एक जैसे होने चाहिए, क्योंकि मनुष्य हैं, मनुष्य के रूप में जन्म लेते हैं। और सांस्कृतिक सापेक्षवाद ये कहता है कि नहीं, ये गलत है, जो मानवाधिकार हैं वो संस्कृति सापेक्ष होने चाहिए।
अलग अलग संस्कृति के हिसाब से मानवाधिकार अलग तरीके से तय किए जाने चाहिए। जैसे एशिया और अफ्रीका देश हैं, ग्लोबल साउथ हैं, तो ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ की वैल्यूज़ में और उनके रहन सहन में बहुत, पूरे के पूरे एनवायरनमेंट में बहुत बड़ा अंतर है, बहुत बड़ा गैप है। इसलिए एशियाई मूल्यों की बात की जाती है। तो जो एशियाई मूल्यों पर होने वाली बहस है कि जो एशियाई समाज में रहने वाले लोग हैं उनको हम विकसित समाज में रहने वाले लोगों के समतुल्य कैसे मान सकते हैं, तो जब हम मानवाधिकारों की बात करते हैं तो मानवाधिकारों में एक दृष्टिकोण ये है कि वो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन और यूनिवर्सल डिक्लेरेशन के लिए यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस की बात करता है कि सभी के लिए एक जैसे मानवाधिकार होने चाहिए। लेकिन जो सांस्कृतिक सापेक्षवाद है वो मानता है कि नहीं, जो मानवाधिकार हैं वो संस्कृति सापेक्ष होने चाहिए, संस्कृतियों के सापेक्ष भी मानवाधिकारों का संरक्षण होना चाहिए। अब अंतिम निष्कर्ष निकालना बेहद कठिन है कि किस ओर जाया जाए, लेकिन भिखू पारिख जैसे जो राजनीतिक सिद्धांत चिंतक हैं वो ये मानते हैं कि ज़्यादा बेहतर है कि एक बीच का रास्ता अडॉप्ट किया जाए, एक मध्य मार्ग, एक मिडिल पाथ अपनाया जाए, बजाय इसके कि हम लोग एक्सट्रीम, दोनों एक्सट्रीम थॉट हो गए कि यूनिवर्सल थ्योरी को एक्सट्रीम थॉट के रूप में या कल्चरल रिलेटिविज्म को, सांस्कृतिक सापेक्षवाद को एक्सट्रीम थॉट के रूप में अपनाएं। इससे बेहतर है कि एक बीच का रास्ता अपनाएं और दोनों को लेकर के साथ चलने की कोशिश करें। विमर्शी लोकतंत्र नागरिकों के मध्य सार्वजनिक मुद्दों के संबंध में लोकतांत्रिक निर्णयन को बढ़ावा देने का प्रयास है। तो ये डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी की बात करता है। डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी क्या होती है? डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी का मतलब है कि जो लोकप्रिय संप्रभुता की बात करती है कि भाई जो संप्रभुता है वो लोगों में निहित है। डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी कि लोग संप्रभु हैं, पहली बात संप्रभुता लोगों में निहित है। दूसरी बात, जो कुछ भी डिसाइड हो, जो भी निर्णय लिए जाएं, जो भी कार्य किए जाएं, उनमें लोगों की भागीदारी भी होनी चाहिए, उनमें लोगों को भागीदार भी बनाया जाना चाहिए, लोगों की भागीदारी से ही सब कुछ तय हो। विचार विमर्श है ना, विमर्शी है, तो लोगों की भागीदारी से ही चीज़ें निर्धारित किए जाएं, तय किया जाए। तो एक तरीके का आधुनिक विचार है विमर्शी लोकतंत्र। तो विमर्शी लोकतंत्र नागरिकों के मध्य सार्वजनिक मुद्दों के संबंध में लोकतांत्रिक निर्णय को बढ़ावा देने का प्रयास करता है। इसका अर्थ ये, लोकतांत्रिक निर्णय को बढ़ावा देने का प्रयास करता है, इसका अर्थ ये है कि लोकतांत्रिक तरीके से लोगों की भागीदारी हो निर्णय की प्रक्रिया में। ऐसा नहीं है कि केवल प्रतिनिधिक भागीदारी के जरिए लोगों ने सरकार चुन ली और सरकार ही सब कुछ करेगी।
सरकार करेगी तो सब कुछ, लेकिन लोगों से विचार विमर्श करके करेगी। जो बहुमत की राय होगी आ, सरकार उस बहुमत की राय के अनुसार आगे बढ़ेगी। जैसे रेफरेंडम का आयोजन करना है तो वो भी एक तरीके से विमर्शी लोकतंत्र का हिस्सा है। या फिर आ, सरकार लोगों से भागीदारी निभाने के लिए कहती है कि भाई अगर कोई भी जैसे कानून बनने हैं तो अगर कोई कानून बनना है तो उस कानून बनाने के लिए लोग अपने विचार भेज सकते हैं, लोग अपने थॉट भेज सकते हैं। बजट बनना है, अगर आ, हर साल बजट बनाया जा रहा है तो बजट बनाने के लिए आ, लोग अपने विचार भेज सकते हैं कि वे बजट में क्या क्या चाहते हैं, वे बजट में किन किन बातों को देखना चाहते हैं। तो सरकार जो कुछ भी करे, जब राज्य के द्वारा जो कुछ भी किया जाएगा, ऐसा करने में हमेशा नागरिकों की भागीदारी, लोकतांत्रिक निर्णय का मतलब हो गया कि आ, सबकी सहभागिता से निर्णय लिया जाए, निर्णय लिया जाए। यानी एक तरीके से यह सहभागी निर्णय की शैली है, पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग है। क्यों? क्योंकि ये मानकर चलता है कि संप्रभु शक्ति लोकतंत्र लोगों में ही निहित होती है, राज्य में नहीं है। लोग हैं संप्रभु, संपूर्ण शक्ति लोगों में निहित है, इसलिए सारे निर्णय लोगों के द्वारा लिए जाने चाहिए। जब सारे निर्णय लोगों के द्वारा लिए जाएंगे तो बिना लोगों की भागीदारी के नहीं लिए जा सकते। यानी एक तरीके से कहें तो ये डेमोक्रेसी, लिबरल डेमोक्रेसी का थॉट है, उदार लोकतंत्र को बढ़ावा देता है। तो ये विमर्शी लोकतंत्र का क्वेश्चन हो गया। अब अगला देखो, अगला क्वेश्चन धर्मशास्त्र का है। आ, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, थर्ड का सी है। ये कहता है धर्मशास्त्र व्यक्तियों और समुदायों के लिए कर्तव्य केंद्रित विश्व दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है, टिप्पणी कीजिए। तो धर्मशास्त्र के बारे में हम लोग जानते हैं कि भाई भारत का जो धर्मशास्त्र है ये किस तरीके से कर्तव्य केंद्रित दृष्टिकोण का प्रतिपादन करता है, क्योंकि जो भारतीय धर्मशास्त्र है वो पुरुषार्थ आधारित है, कर्म पर आधारित है, कर्म प्रधान है। कर्मण्येवाधिकारस्ते, तो कर्म प्रधान, कर्म की प्रधानता की बात करता है, वो पुरुषार्थ की बात करता है। पुरुष चार तरीके के पुरुषार्थ बताए गए हैं, अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष। धर्म का मतलब है वो वैल्यूज से, अपने मूल्यों पर आधारित जीवन, मूल्यों पर आधारित निर्णय लेना, मूल्यों पर आधारित कार्य करना, नैतिकता इसी से निकलती है। तो धर्म। अर्थ का मतलब हो गया कि भौतिक जीवन, हमें आजीविका चलाना है तो हमें भौतिक जीवन का पालन करना होगा।
काम का मतलब हो गया कि व्यक्ति अपनी वंशावली को भी आगे बढ़ाए, वरना समाज संकुचित हो जाएगा, अवरुद्ध हो जाएगा, धीरे धीरे समाज का पतन हो जाएगा, लोग रहेंगे नहीं, तो वंशावली भी बढ़े। और मोक्ष, मोक्ष यानी व्यक्ति को अंततः अपने आध्यात्मिक उत्थान के लिए प्रयत्न करना चाहिए। तो वो चार तरीके के पुरुषार्थ लोगों के लिए निश्चित करता है। अब जब धर्म की बात करता है तो वो कहता है धृति क्षमा दमोस्तेयम शौचम इंद्रिय निग्रह धीर विद्या सत्यम अक्रोधो दशकम धर्म लक्षणम। यानी धर्म के दस लक्षण बताए गए हैं। यहाँ धर्म का मतलब रिलीजन से नहीं है जैसा आज है। जो भारतीय धर्मशास्त्र है वो धर्म को मूल्यों से जोड़ता है कि जिसके जीवन में ये दस लक्षण होंगे। धृति यानी धैर्य, क्षमा इसका मतलब क्षमा करना, दमो अस्तेयम मतलब दम अंधकार से दूर रहना, चोरी न करना, साफ सफाई स्वच्छता, मन विचारों कर्म की स्वच्छता रखना, इंद्रियों पर नियंत्रण रखना, बौद्धिक बुद्धिमत्ता तर्क बुद्धि पर ध्यान देना, ज्ञानार्जन करना, सत्य और अक्रोध पर बल देना। जब व्यक्ति अपने जीवन में इन दस लक्षणों का पालन करता है तो वह धर्मशील माना जाता है। यही धर्म है भारतीय परंपरा में। अब इस धर्म को धारण करने वाला व्यक्ति चार तरीके के कर्म कर सकता है। एक तो अध्ययन अध्यापन से जुड़े हुए कर्म कर सकता है, दूसरा राज्य और समाज की सुरक्षा का कार्य कर सकता है, तीसरा उत्पादन व्यापार इन सब का कार्य कर सकता है, और चौथा लोगों समाज और राष्ट्र की सेवा का कार्य कर सकता है। तो इस तरीके से चार प्रकार के वर्णों की उत्पत्ति की गई। ज्ञानार्जन से संबंधित ब्राह्मण, जो सुरक्षा से संबंधित क्षत्रिय, व्यापार उत्पादन वाणिज्य इन सब से संबंधित वैश्य, और सेवा करना का, का जो कार्य है, सर्विस देने का जो कार्य है, जितने भी सर्विस प्रोवाइडर हैं वो शूद्र कहलाएंगे। तो इस तरीके का विचार का प्रतिपादन धर्मशास्त्र करता है। तो ये जितने भी विचार, यानी समाज का जो क्लासिफिकेशन है, जब धर्मशास्त्र समाज का भी क्लासिफिकेशन करता है तो वो कार्य के आधार पर करता है, कर्तव्य के आधार पर करता है, किसी अन्य आधार पर नहीं। ये बात अलग है कि हम लोग अभी इसे जाति के रूप में जानते हैं, अब आज के लिए ब्राह्मण जाति है, क्षत्रिय जाति है, लेकिन जब धर्मशास्त्र ने बंटवारा किया तो ब्राह्मण एक कर्म था, क्षत्रिय एक कर्म था, वैश्य एक कर्म था, शूद्र एक कर्म था। ये जाति नहीं थी। बाद में सब गड्ढमड्ड हो गया तो वो गड़बड़ हो गया। तो ये हो गया कर्तव्य केंद्रित विश्व दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है, सर्वे भवन्ति सुखिनः की बात करता है, और वसुधैव कुटुंबकम, पूरी विश्व, पूरी वसुधा को, पूरी पृथ्वी को परिवार मानकर चलता है। तो ये धर्मशास्त्र हो गया, बहुत अच्छा है। अ, अगला कहता है वैधता राजनीतिक सत्ता और दायित्व में सकारात्मक मूल्य जोड़ती है।
वैधता राजनीतिक सत्ता और दायित्व में सकारात्मक मूल्य जोड़ती है। तो वैधता है क्या, लेजिटिमेसी है क्या? लेजिटिमेसी बेसिकली शक्ति के प्रयोग को वैध बनाती है। अगर किसी ने किसी के ऊपर शक्ति का प्रयोग किया और वो वैध है किसी भी रूप में, तो वही शक्ति के प्रयोग को वैधता, वही शक्ति के प्रयोग को सत्ता में परिवर्तित करती है, वही शक्ति के प्रयोग को उचित और तर्कसम्मत बनाती है। ये वैधता कैसे आती है? वेबर कहते हैं, मैक्स वेबर कहते हैं कि ये वैधता तीन रूपों में आती है। या तो परंपरागत तरीके से व्यक्ति शक्ति के प्रयोग को वैधता दे दे। परंपरागत तरीके का अर्थ है कि राजा का बेटा राजा होगा तो भाई राजा के बेटे की बात राजा की तरीके से फिर मानी जाएगी क्योंकि आगे वही राजा है। या फिर चमत्कारिक व्यक्तित्व है, चमत्कारिक सत्ता होती है, चमत्कारिक तरीके से वैधता मिलती है। चमत्कारिक तरीके से वैधता कैसे मिलती है? जैसे चल पड़े जिधर दो डगमग में चल पड़े कोटि पग उसी ओर। भाई अगर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का आह्वान किया तो सभी ने समर्थन कर दिया। जब उन्होंने वापस लेने की बात की तो न चाहते हुए भी सबने वापस ले लिया। तो ये चमत्कारिक हो गया। किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व के आधार पर लोग उसकी बात को वैध मान लेते हैं और उसका अनुपालन करते हैं। और तीसरा है विधिक तार्किक। विधि के आधार पर और तर्क के आधार पर जब वैधता सुनिश्चित की जाती है, लेजिटिमेसी सुनिश्चित की जाती है, तो ये लेजिटिमेसी का सबसे अच्छा स्वरूप माना जाता है, ये बेस्ट फॉर्मेट माना जाता है। तो वैधता सत्ता और दायित्व में, एक अथॉरिटी और ऑब्लिगेशन में एक सकारात्मक मूल्य जोड़ती है। तो इस तरीके से वैधता भिन्न भिन्न रूपों में स्थापित की जाती है। वैधता ही राजनीतिक सत्ता की वास्तविक स्थापना करती है, क्योंकि अगर वैधता नहीं प्राप्त होगी तो राजनीतिक सत्ता स्थापित नहीं हो सकती। तो वैधता ही राजनीतिक सत्ता की स्थापना कर, करती है और इसी वैधता से बाध्यता में जो ऑब्लिगेशन है, दायित्व में मूल्यों का समावेश होता है। कैसे मूल्यों का समावेश होता है? जो दायित्व वैध है, जिनका पालन करना वैध है, लीगल है, जिनकी अवहेलना नहीं की जा सकती, ये कैसे तय होगा? ये तय होगा कि वो वैधता उस आदेश को मिली है कि नहीं मिली है। अगर वैधता उस आदेश को मिली है तो ये माना जाएगा कि भाई उसका पालन करना बाध्यता है। जो राजनीतिक सत्ता का प्रयोग किया जा रहा है, अगर उस राजनीतिक सत्ता का प्रयोग वैध है तो दायित्व निभाने होंगे, कर्तव्य निभाने होंगे उसी के अनुसार। अगर राजनीतिक सत्ता का प्रयोग वैध नहीं है तो दायित्व नहीं निभाए जा सकते, कर्तव्य नहीं निभाए जा सकते। राजनीतिक सत्ता का प्रयोग वैध है तो दायित्व निभाए जा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि जैसे वैधतापूर्वक अगर सत्ता की स्थापना की गई है, जैसे प्रधानमंत्री की सत्ता, मुख्यमंत्री की सत्ता, जिलाधिकारी की सत्ता, पुलिस अधीक्षक की सत्ता, ये सब सत्ता वैध है, विधिक तार्किक रूप में उपजी हुई है। तो अब यह राजनीतिक सत्ता की वैधता इनके ऊपर यह दायित्व आरोपित करती है कि वे समाज के लिए, हित के लिए, जिन लोगों से चुनकर आए हैं उनके लिए, जिन लोगों के लिए दायित्व सौंपा गया है उन लोगों के लिए जिम्मेदारियां निभाएं। तो ये एक तरीके से इनके ऊपर ऑब्लिगेशन होता है, मॉरल ही सही, मॉरल, लीगल, हर तरीके का ऑब्लिगेशन होता है कि वे लोगों के प्रति अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह करें। अगर सत्ता वैध नहीं है तो इस तरीके का ऑब्लिगेशन नहीं हो सकता। मान लो मनमाने तरीके से सत्ता का प्रयोग अगर शुरू कर दिया जाए तो, तो मनमाने तरीके से अगर कोई सत्ता का प्रयोग शुरू कर दे तो वो सत्ता वैध नहीं मानी जाएगी, और वो सत्ता वैध नहीं मानी जाएगी तो सभी प्रकार के दायित्वों से मुक्त हो जाएगी। तब काहे का दायित्व? सत्ता वैध होगी तभी तो वो गरीबों के हित के लिए, वंचितों के हित के लिए, समाज के कल्याण के लिए तभी तो सोचेगी। जब सत्ता वैध ही नहीं होगी तो वो अथॉरिटेरियन की ओर चली जाएगी, फिर वो तो फिर वो आ, उसमें मूल्यों का समावेश होगा ही नहीं। तो सत्ता की वैधता ही दायित्व के साथ मूल्यों का समावेश करती है, दायित्व निभाने के लिए मूल्यों का समावेश करती है। ये सब तो ऐसी चीज़ें हैं कि अगर आप थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जानते हैं सत्ता, दायित्व, वैधता, इन सब का, तो PSIR नहीं भी पढ़े हैं तब भी आप इनका आंसर लिख सकते हैं इस तरीके से। प्लेटो के रूपों के सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। प्लेटो ने थ्योरी ऑफ आइडिया दिया है, हम लोगों ने लिखा है, पढ़ा है सारी चीज़ें कि प्लेटिन प्लेटो ने थ्योरी ऑफ आइडिया दिया है। उस थ्योरी ऑफ आइडिया को ही रूप का सिद्धांत कहते हैं, क्योंकि प्लेटो कहते हैं दो रूप हैं, एक तो भौतिक जीवन का रूप है और एक है एक है और दूसरा रूप है विचारों का रूप है। जो भौतिक जीवन है वो विचारों की परछाई है। प्लेटो कहते हैं कि जो हमारा भौतिक जीवन है वो वास्तव में कुछ नहीं है, वो विचारों की परछाई है। लेकिन हम अपनी अज्ञानता के कारण हम विचारों को नहीं समझ पाते, हम केवल इस भौतिक जीवन को समझ पाते हैं, हम केवल इस भौतिक जीवन को देख पाते हैं। लेकिन प्लेटो कहते हैं कि अगर हम अज्ञानता के स्तर से ऊपर उठें, हम ज्ञान प्राप्त करें, तो ज्ञान प्राप्त करके हम विचारों के संसार को जान सकते हैं। और जब हम विचारों के संसार को जान लेंगे तो भौतिक ज्ञान को जानने की हमें आवश्यकता रही नहीं जाएगी, क्योंकि जो विचारों का संसार है वो हमें आत्मा की ओर ले जाता है। जैसे मानव शरीर है तो मानव शरीर में भौतिक रूप से हमारा शरीर दिखता है, ये भौतिक दुनिया है, ये भौतिक विश्व है। और जो आत्मा है हमारी, जो अदृश्य है, वो प्लेटो के लिए विचारों का संसार है। प्लेटो का, प्लेटो के लिए आध्यात्मिक उत्थान तभी होगा जब हमारा ये भौतिक जीवन हमारी आत्मिक, हमारी आत्मा से एकाकार होता है, साक्षात्कार करता है, तभी तो हमें मोक्ष की प्राप्ति होती है। प्लेटो का जो उद्देश्य था वो व्यक्ति के आत्मिक उत्थान का था, और वो कहते हैं आत्मिक उत्थान तभी होगा जब व्यक्ति इस ज्ञान को समझेगा, ज्ञान के इस भाव को समझेगा। इसके लिए वो एक गुफा की कथा की सहारा, गुफा की कथा का सहारा लेते हैं, एलेगरी ऑफ केव का सहारा लेते हैं। वो कहते हैं एक कैदी बैठा हुआ है गुफा में, जिसका मुंह गुफा की ओर है, प्रकाश पीछे की ओर है, बाहर है, वो जेड़ी बेड़ियों से बंधा हुआ है, बेड़ियों से जकड़ा हुआ है। किसी कारणवश वो बेड़ियां तोड़ करके और बाहर निकल करके आता है और सूरज का प्रकाश देखता है बाहर। उसे लगता है कि ओह, ये है वास्तविक दुनिया। लेकिन जब वो अंदर जाता है गुफा के अंदर, और गुफा के अंदर जहाँ मोमबत्ती के प्रकाश या कुछ दिए के प्रकाश से लोगों की वहाँ की परछाई बन रही है जो लोग वहाँ बैठे हैं, और वहाँ के लोगों को बताता है कि ये तो बेकार की दुनिया है, ये प्रकाश नहीं होता, ये लाइट नहीं होता, वास्तविक दुनिया तो बाहर है, अन अथाह प्रकाश है, असीमित प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश है। जब ये बताता है तो लोगों को विश्वास नहीं होता। लोग कहते हैं कि ये इस, इसकी बातें स्वीकार करने योग्य नहीं है। क्यों? क्योंकि वो अज्ञानता के अंधकार में बैठे हुए हैं, गुफा में बैठे हुए हैं। गुफा अज्ञानता के अंधकार का प्रतीक है, और जो गुफा के बाहर आकर व्यक्ति सूरज की रोशनी को देखता है वो ज्ञान का प्रतीक है। तो इसी तरीके से प्लेटो ये एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि जो विचारों का संसार है, थ्योरी ऑफ जो वर्ल्ड ऑफ आइडिया है, हमें वर्ल्ड ऑफ आइडिया से अपने आप को कनेक्ट करना चाहिए। यही हमारी शुभता के लिए आवश्यक है। लेकिन हम अज्ञानतावश हम वर्ल्ड ऑफ मैटर में उलझे हुए हैं, तो हमें वर्ल्ड ऑफ मैटर से वर्ल्ड ऑफ आइडिया की ओर जाना है, क्योंकि जो वर्ल्ड ऑफ मैटर है, जो भौतिक दुनिया है, ये विचारों की दुनिया का ही की ही परछाई है। तो हमें विचारों की दुनिया को समझना है, इस भाव को समझना है और इस भाव को लेकर आगे बढ़ना है। इसी बात को समझाने के लिए कि व्यक्ति इस भौतिक दुनिया से रहे भौतिक दुनिया में, जीवन जिए, क्योंकि भौतिक जीवन में ही रहेगा और कहाँ रहेगा, लेकिन भौतिक जीवन में रहते हुए वो उस विचारों की दुनिया को समझ सके, जिससे अपने आप को उस आत्मा से कनेक्ट कर सके। प्लेटो इस पर्पस के लिए ये थ्योरी ऑफ आइडिया और थ्योरी ऑफ मैटर का विचार प्रतिपादित करते हैं। तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, अच्छा सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। मानवेंद्र नाथ राय अपने राजनीतिक विचारों में मार्क्सवाद के मानवतावादी पहलुओं को विशिष्ट रूप से दर्शाया है, विवेचना कीजिए। मार्क्सवाद का मानवतावादी पहलू, तो हम लोग जानते हैं मानवेंद्र नाथ राय पहले मार्क्सवादी थे, फिर बाद में गांधीवादी हो गए। तो मार्क्सवाद का जो मानवतावादी पहलू है, वो मानवतावादी पहलू क्या है मार्क्सवाद का? मार्क्सवाद का मानवतावादी पहलू कहता है कि वो प्रकृतिवाद और मानववाद पर बल देता है। प्रकृतिवाद का मतलब क्या है कि व्यक्ति प्रकृति के नियमों से बंधा है, और मानववाद का मतलब क्या है? मानववाद का मतलब है कि व्यक्ति अपने ही बनाए नियमों से बंधा हुआ है। तो व्यक्ति का जीवन दोनों चीज़ों से चलता है, प्रकृतिवाद और मानववाद। ये, ये मार्क्स के मानवतावादी दृष्टिकोण का सार है कि मनुष्य प्रकृतिवाद और मानवतावाद के संसार में रहता है, यानी प्रकृतिवाद और मानवतावाद ही मनुष्य के जीवन का उद्देश्य है। लेकिन अब मार्क्सवाद ये कहता है कि पूंजीवाद ने प्रकृतिवाद और मानवतावाद दोनों को नष्ट किया है, दोनों को नष्ट किया है, इसलिए पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहिए, क्योंकि पूंजीवाद केवल आर्थिक उत्पादन पर बल देता है, अलगाव पर बल देता है। अलगाव भी कैसा है, व्यक्ति का हर चीज़ से अलगाव हो जाता है, अपने उत्पादन से हो जाता है, समाज से हो जाता है, प्रकृति से हो जाता है, हर चीज़ से हो जाता है, तो एलियनेशन। तो मार्क्स कहते हैं कि जो पूंजीवाद है वही प्रकृतिवाद और मानववाद का विरोधी है, वही प्रकृतिवाद और मानववाद को नष्ट करता है, और मनुष्य के लिए प्रकृतिवाद और मानववाद दोनों जरूरी हैं। अगर हमें प्रकृतिवाद और मानववाद को संरक्षित रखना है तो हमें पूंजीवाद को नष्ट करना पड़ेगा। यही मार्क्स का मानवतावादी दृष्टिकोण है। मानवेंद्र नाथ राय ने इसी विचार को लेकर के अपने विचारों का प्रतिपादन किया और उन्होंने नव मानववाद या वैज्ञानिक मानववाद, साइंटिफिक ह्यूमनिज्म या न्यू ह्यूमनिज्म जैसे विचारों का प्रतिपादन किया। मानवेंद्र नाथ राय ने बताने की कोशिश की कि जो व्यक्ति है वो एक तरीके से उपेक्षा का शिकार रहता है, इग्नोरेंस का शिकार रहता है, चीज़ों को इग्नोर करता है। क्यों करता है? क्योंकि वो जानकारी नहीं रखता, उसके पास समझ नहीं होती चीज़ों की, चीज़ों की समझ नहीं होती, चीज़ों की जानकारी नहीं होती, तो उपेक्षा का भाव, इग्नोरेंस का भाव अपने आप जन्म लेगा। और जब इग्नोरेंस का भाव जन्म लेगा तो अज्ञानता का भाव जन्म लेगा, अंधकार, ज्ञान के अंधकार का भाव जन्म लेगा। और जब ज्ञान के अंधकार का भाव जन्म लेगा तो व्यक्ति की प्रकृति से निकटता नहीं होगी, मनुष्य से निकटता नहीं होगी, क्योंकि मनुष्य जब आपस में मिलेंगे तभी तो आपस में रहने के लिए सामाजिक रूप से नियम बनाएंगे। तो जो मानवेंद्र नाथ राय का विचार है, मानवेंद्र नाथ राय का विचार मार्क्स के इन्हीं पहलुओं को, मानवतावादी पहलुओं को आत्मसात करता है। और जो इग्नोरेंस वाली जो पूरी थ्योरी है कि भाई व्यक्ति जिस तरीके से अज्ञानता की बेड़ियों में बंधा हुआ है, अंधकार में बंधा हुआ है, जागरूक नहीं है, उसे हटा करके और फिर से वो आ, अपने को प्रकृतिवाद और मानवतावाद की ओर ले जा सकता है। तो अगर व्यक्ति अपने को प्रकृतिवाद और मानवतावाद की ओर ले जाएगा, प्रकृतिवाद मतलब वो प्रकृति के नियमों से भी बंधे, मानवतावाद यानी वो मनुष्य अपने द्वारा स्वयं एक अच्छे जीवन के लिए मनुष्य नियम बनाए और उसके लिए बंधे, तो ऐसी दशा में व्यक्ति का जीवन हमेशा उत्कृष्ट होगा, नैतिकता की परिधि तय होगी, नैतिकता की परिधि प्रकृति के नियमों से भी तय होगी। हम प्रकृति का विनाश भी नहीं करेंगे, हम प्रकृति को भी संरक्षण देंगे, नेचर को भी संरक्षण देंगे और मनुष्यों के हितों को भी संरक्षण देंगे, दोनों को साथ साथ संरक्षण देंगे। और जब इस तरीके से हम लोग नैतिक परिधि को लेकर के आगे बढ़ेंगे तो ज्ञान और नैतिकता का ये जो संगम होगा, ज्ञान और नैतिकता का ये संगम मनुष्य के उत्थान के लिए, मनुष्य की प्रगति के लिए सहायक होगा, मनुष्य में सृजनात्मक चेतना का विकास कर सकेगा। तो ये एक तरीके से मानवेंद्र नाथ का मानवतावादी पहलू हो गया। तो ये फर्स्ट पेपर का फर्स्ट पार्ट हो गया जो हम लोगों ने चर्चा की। और इसके बाद फिर अब सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट में भारतीय संविधान में संवैधानिक नैतिकता। तो संवैधानिक नैतिकता का जो विचार है वो विचार उच्चतम न्यायालय के द्वारा, भारत में संविधान के अंतर्गत संवैधानिक नैतिकता का विचार उच्चतम न्यायालय के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। और उच्चतम न्यायालय कहता है कि ये संविधान की आत्मा, अंतरात्मा और दर्शन में निहित है और यह उद्देशिका, मूलाधिकार, नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्यों में निहित है। न्यायालय ने इसी आधार पर विभिन्न वादों का समाधान किया है और संवैधानिक नैतिकता का प्रयोग करते हुए संविधान की, संविधान का पालन, संविधान की भावना, संविधान के आत्मा के अनुसार किया जा सके, इस बात पर बल दिया है। जैसे सबरीमाला का केस का एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि 10 से 50 वर्ष की महिलाओं का प्रवेश प्रतिबंध प्रतिबंधित था सबरीमाला मंदिर में, केरल के। आ, मंदिर प्रबंध ने तर्क दिया कि भाई ये हमारे धार्मिक प्रबंध का मामला है, आर्टिकल 26 हमें आज़ादी देता है, मूलाधिकार देता है। और जब उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया तो न्यायालय ने महिलाओं के प्रवेश को अनुमति दिलाई, क्योंकि न्यायालय ने संवैधानिक नैतिकता का प्रयोग करते हुए समता के अधिकार को, लिंग, जेंडर जस्टिस, जेंडर इक्वालिटी को धर्म के अधिकार पर प्रमुखता प्रदान की। तो दो मूलाधिकारों में भेद था, तो न्यायालय ने संवैधानिक नैतिकता का प्रयोग कर लिया। संविधान सभा का उद्देश्य संकल्प टिप्पणी करनी है। सिंपल सी बात है कि तेरह दिसंबर 1946 को संविधान सभा में उद्देश्य संकल्प प्रस्तुत किया गया, ये बताने के लिए किस उद्देश्य के लिए हम संविधान बनाना चाहते हैं। उसी को बाद में संशोधित करके उद्देशिका के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। तो जो उद्देश्य संकल्प में प्रस्ताव रखे गए, एक स्वतंत्र भारत की स्थापना, क्योंकि उस समय तो भारत डोमिनियन था, एक प्रभुत्व संपन्न भारत की स्थापना, एक लोकतांत्रिक परिवेश की स्थापना की जाए, भारत को एक लोकतांत्रिक गणराज्य बनाया जाए, स्वतंत्रता, समता, न्याय, बंधुता के आदर्श को स्थापित किया जाए, देश की एकता और अखंडता पर बल दिया जाए, इत्यादि। ये सब उद्देश्य संकल्प तो बड़ा सिंपल सिंपल सा है। भारतीय संविधान के भाग तीन में विधिक उपचार, लीगल रेमेडीज, तो विधिक उपचार आर्टिकल 32 में दिया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी एक मूलाधिकार है। इसके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय को मूलाधिकारों का संरक्षक घोषित किया गया है। उच्चतम न्यायालय कोई आदेश, निर्देश या पांच प्रकार की रिटें जारी कर सकता है, habeas corpus, mandamus, quo warranto, prohibition और सर्शियोरेरी। एक एक दो दो लाइन सब में हम लोग लिख देंगे तो हो जाएगा, बहुत आसान सा है। विधान परिषद की प्रासंगिकता, रेलेवेंस ऑफ विधान परिषद दोहरा सदन है, तो सभी राज्यों में है नहीं, वर्तमान समय में छह राज्यों में है, और जो बड़े राज्य हैं वहाँ विधान परिषद उपयोगी है, क्योंकि यह विधानसभा की जल्दीबाजी से रोकता है, विधान परिषद विधानसभा को मनमाने तरीके से कानून बनाने से रोकता है, विधानसभा के कार्यों में विशेषज्ञता लाने का प्रयास करता है और विधानसभा की कार्यवाही में थोड़े विलंब लाता है, जिससे कि अतिशीघ्रता से बचा जा सके। तो यही प्रासंगिकता है और विगत वर्षों में ठीक भूमिका निभाई है तो बहुत कम शब्दों में हो जाएगा। अरक विरोधी आंदोलन में महिलाओं की भूमिका। अरक विरोधी मतलब जो देशी शराब, देशी शराब होती है, जो आ, लोगों के द्वारा गांव-गांव में बिखरे हुए रूप में बनाई जाती है, तो वो अरक कहलाता है। आंध्र प्रदेश में अरक विरोधी आंदोलन 1992 में नेल्लोर जिले में शुरू हुआ। महिलाओं ने शुरुआत की, क्योंकि महिलाओं का जीवन अरक के कारण यानी देशी शराब के कारण सबसे ज़्यादा प्रभावित था। पुरुष शराब के लती थे और उसके कारण वे महिलाओं के साथ मारपीट करते थे, पैसा चोरी कर लेते थे, गहने चोरी कर लेते थे, बेच लेते थे। महिलाओं की आर्थिक स्थिति खराब हो गई, परिवार की आर्थिक स्थिति खराब हो गई, बच्चों का लालन पालन पोषण, पढ़ना लिखना सब खराब हो गया। तो फिर महिलाओं ने इकट्ठा होकर के आंदोलन किया और उस आंदोलन में उन्होंने जो अरक बेचने वाले ठेकेदार थे, वेंडर थे, उनको रोकने की कोशिश की। चूँकि सरकार को एक बड़ी इनकम होती थी, इसलिए सरकार ने डीएम से कहा कि भाई तुम नए टेंडर निकालो, नए कॉन्ट्रैक्ट दो। तो महिलाओं ने आंदोलन करके टेंडर निकालने भी नहीं दिया और कॉन्ट्रैक्ट देने भी नहीं दिया। नतीजा ये हुआ कि सरकार को अंततः अरक पर प्रतिबंध लगाना पड़ा। तो महिलाओं के द्वारा किए जाने वाले आंदोलन में ये एक प्रमुख आंदोलन रहा। <coughs> इससे महिलाओं की जीवन दशाओं में सुधार लाया जा सका। <coughs> अगला कहता है, आप कहाँ तक सहमत हैं कि संविधान की उद्देशिका में उल्लिखित सामाजिक आर्थिक न्याय को पूरा करने में राज्य के नीति निदेशक तत्व मौलिक अधिकारों से अधिक मौलिक हैं? हाँ, उद्देशिका में जो सामाजिक आर्थिक न्याय है उसको लागू करने के लिए ज़्यादातर प्रावधान नीति निदेशक तत्वों में दिए गए हैं और नीति निदेशक तत्वों में आर्टिकल 37 यह स्पष्ट घोषणा करता है कि इस भाग में, भाग चार में लिखे गए तत्व शासन में निहित मूलभूत तत्व हैं जिनका पालन करना राज्य का कर्तव्य होगा। कैसे मूलभूत तत्व हैं? आर्टिकल 38 कहता है कि ये राज्य के लोक कल्याणकारी स्वरूप के अभिवृद्धि में सहायक हैं। और लोक कल्याणकारी स्वरूप कैसा है? आर्टिकल 38 व्याख्या करता है कि राज्य यह सुनिश्चित करेगा कि सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय देश की सभी संस्थाओं में अनुप्राणित हो और सभी प्रकार की असमानताओं का अंत हो। तो जो नीति निदेशक तत्व, जो उद्देशिका में न्याय की संकल्पना लिखी गई है, इसकी स्पष्ट रूप से व्याख्या नीति निदेशक तत्वों में की गई है, न कि मूल अधिकारों में की गई है। मूल अधिकारों में भी ऐसे प्रावधान हैं जो न्याय को स्थापित करते हैं, जो अन्याय को रोकते हैं, जैसे अस्पृश्यता का अंत हो गया, बाल श्रम का अंत हो गया, मानव दुर्व्यापार, बलात् श्रम, इन सब का अंत हो गया। तो ऐसे प्रावधान हैं जो न्याय की बात करते हैं, लेकिन ये अधिकारों के रूप में उपलब्ध कराए गए हैं जिनको लागू करने से न्याय की स्थापना होती है, लेकिन स्पष्ट रूप से उद्घोषणा न्याय के संबंधों में नीति निदेशक तत्वों में दिखलाई पड़ती है। इन अनुच्छेदों का एग्जाम्पल लेकर के हम लिख सकते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की संरचना और कार्य को स्पष्ट कीजिए। बेहद सिंपल है कि 1990 के कानून के माध्यम से बनाया गया 1992 में, और केंद्र सरकार अध्यक्ष नियुक्त करती है, सदस्य होते हैं। कार्य महिलाओं की स्थिति का अध्ययन करना, महिलाओं की समस्याओं की को सुनना, उनकी शिकायतें सुनना, जांच करके कार्यवाही की सिफारिश करना, एक सिफारिशी संस्था है। तो ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कुछ बताने और समझाने वाली बात नहीं है। अगला कहता है, योजना आयोग की विरासत का भारत की विकास नीतियों पर प्रभाव अभी भी दिखता है, विवेचना कीजिए। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि योजना आयोग का खात्मा 2014 में हो गया, लेकिन ये कह रहा है कि आज 10 साल बाद भी योजना आयोग का प्रभाव भारत की विकास नीतियों पर दिखता है। क्या प्रभाव था योजना आयोग का? योजना आयोग का प्रभाव था कि केंद्र से योजनाएं बनती थी और पूरे देश में लागू होती थी, यही प्रभाव था योजना आयोग का। तो योजना आयोग का समापन करने के बाद नियोजन के क्षेत्र में विकेंद्रीकरण को लागू कर दिया गया कि अब योजनाएं केवल केंद्र नहीं बनाएगा बल्कि राज्य भी बनाएंगे और स्थानीय स्तर पर भी बन सकती हैं। डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग का कॉन्सेप्ट भी शुरू कर दिया गया। लेकिन तो इन प्रयत्नों के बावजूद भी विकास के संबंध में महत्वपूर्ण निर्णय अभी भी केंद्र सरकार के द्वारा ही लिए जाते हैं, चाहे वो मातृत्व वंदना योजना हो, चाहे सभी को जल उपलब्ध कराने की बात हो, चाहे सभी को भोजन उपलब्ध कराने की बात हो, सार्वजनिक वितरण प्रणाली हो, चाहे वो सार्वजनिक स्वास्थ्य बीमा योजना हो, आयुष्मान भारत योजना हो। तो जितने भी महत्वपूर्ण प्लान हैं जितने भी महत्वपूर्ण योजनाएं भोजन, पेयजल, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, इन सभी मूलभूत क्षेत्रों में लागू की जा रही हैं, वो सब भारत सरकार की योजनाएं हैं, वो सारे भारत सरकार के कार्यक्रम हैं जो सभी राज्यों में इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं। तो एक तरीके से तो योजना आयोग का समापन हो गया। योजना आयोग देश के लिए योजना नहीं बनाता, राज्य अपनी योजना खुद बना सकते हैं, लागू कर सकते हैं, लेकिन भारत सरकार के द्वारा इन कार्यक्रम इन कार्यक्रमों को लागू करके यह आ, ऐसे ही प्रभाव की रचना की जा रही है, ऐसे ही प्रभाव उत्पन्न किए जा रहे हैं जैसे योजना आयोग के द्वारा योजनाओं के निर्माण के द्वारा होते थे। तो यही इसी बात को एक्सप्लेन इसमें करना है। ये कह रहा है अगला है, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान भारतीय समाज में समतावाद की स्थापना में दलित संघर्ष के योगदान की विवेचना कीजिए। तो पढ़ा है हम लोगों ने, पेरियार के बारे में पढ़ा, डॉक्टर अंबेडकर के बारे में पढ़ा कि भाई किस तरीके से इन लोगों ने दलित संघर्ष, दलितों के लिए संघर्ष किया, मंदिरों में प्रवेश, कुओं से पानी भरना, तालाब से पानी भरना, सड़कों पर चलना, इन सारी चीज़ों के लिए संघर्ष किया गया। दलितों की शिक्षा के लिए संघर्ष किया गया, मंदिरों में प्रवेश के लिए संघर्ष किया गया और इन संघर्षों के माध्यम से उन्होंने दलितों को समाज में समान स्थान दिलाने का प्रयास किया। डॉक्टर अंबेडकर ने तो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट नामक पुस्तक लिखी और उन्होंने जाति व्यवस्था के उन्मूलन की बात की। उन्होंने दलितों से आह्वान किया कि वे गांव में न रहें, शहरों में जाएं, पढ़ें लिखें, अच्छे रोज़गार करें। इससे जो सामाजिक भेदभाव की जो जड़ें रही हैं वो समाप्त हो जाएंगी, उनके साथ जो होने वाला भेदभाव है वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये सब हम लोग समतावाद की स्थापना में दलित संघर्ष का योगदान हो गया। ग्राम स्वराज की रूपरेखा नियोजन पर गांधीवादी दृष्टिकोण को समझने की कुंजी है। ग्राम स्वराज की रूपरेखा नियोजन पर गांधीवादी दृष्टिकोण को समझने की कुंजी है। तो नियोजन यानी प्लानिंग, यानी योजनाएं बनाना और लागू करना। तो योजनाएं बनाना और लागू करना ये हमारे यहाँ नेहरूवियन दृष्टिकोण प्रचलन में है, जिसमें एक केंद्रीकृत योजना आयोग बनाया गया था और वही योजना बना करके लागू करता था 2014 तक। लेकिन अब जो योजना का नवीन दृष्टिकोण है वो डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग है और इस डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग में योजनाएं किसी भी स्तर से बनाई जा सकती हैं। बेसिकली जो तिहत्तरवां जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन है वो डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग की बात करता है कि प्लानिंग बॉटम अप होगी, नीचे से ऊपर जाएगी, यानी योजनाएं गांव के स्तर पर बनेंगी और गांव के स्तर से जो योजनाएं बनेंगी वही राज्य स्तर तक आगे बढ़ करके जाएंगी। तो ये बॉटम अप प्लानिंग का जो अप्रोच है ये तभी संभव हो सकता है जब ग्राम स्वराज की अवधारणा को लेकर के आया जाए। इसका मतलब है कि गांव के लोगों को शक्ति संपन्न बनाया जाए, गांव के लोगों को अधिकार सौंपे जाएं, जिससे कि वो प्रभावी निर्णय ले सकें और प्रभावी भागीदारी निभा सकें। तो वो ग्राम स्वराज की रूपरेखा है। और नियोजन पर गांधीवादी दृष्टिकोण को गांधी जी इसी बात पर बल देते थे। वो कहते थे कि भाई भारत की आत्मा गांव में बसती है और जब तक गांव में गांव का विकास नहीं होगा तब तक भारत का विकास नहीं होगा। और गांव का विकास कैसे होगा? जब तक ग्राम स्वराज नहीं आएगा, यानी गांव के लोगों को अपना अधिकार नहीं मिलेगा स्वराज चलाने का, तब तक गांव का विकास नहीं हो सकता। तो जो पूरी प्लानिंग है वो ग्राम स्वराज पर आधारित होनी चाहिए, यही गांधीयन अप्रोच है। सरकार की निर्णयन प्रक्रिया में दबाव समूहों की भूमिका का आलोचनात्मक आकलन कीजिए। बहुत सिंपल है। दबाव समूह यदा कदा सक्रिय होते हैं, सामान्य रूप में हित समूह होते हैं, लेकिन यदा कदा वे दबाव समूह के रूप में परिवर्तित होते हैं और दबाव समूह के रूप में वे लॉबिंग का प्रयोग करते हैं, प्रोपेगेंडा का प्रयोग करते हैं, इलेक्शनियरिंग का प्रयोग करते हैं, प्रचार प्रसार का सहारा लेते हैं। इन सब के माध्यम से वे सरकार पर दबाव निर्मित करने का प्रयत्न करते हैं। किसान के समूह, व्यापारियों के समूह, उद्योगपतियों के समूह समय समय पर इस प्रकार सरकार पर दबाव बनाने का प्रयत्न करते रहे हैं, जैसे किसान आंदोलन के दौरान किसानों ने किया था। किंतु विगत वर्षों में यह भी अनुभव देखा गया है कि दबाव समूह सरकार पर दबाव बनाने के लिए उचित साधनों के बजाय अनुचित साधनों का भी प्रयोग करते हैं। वे प्रदर्शन, धरना, हड़तालें, बंद का आयोजन और हिंसा, गंभीर हिंसा का सहारा भी लेते रहे हैं। इसके अतिरिक्त सारे दबाव समूह सरकार पर एक जैसा प्रभाव नहीं रखते। जो प्रभावी हित समूह होते हैं वही प्रभावी दबाव समूह के रूप में प्रायः परिवर्तित होते हैं, जैसे उद्योगपतियों के दबाव समूह, जैसे एसोचैम, फिक्की आदि। लेकिन जो कमज़ोर हित समूह होते हैं वे कमज़ोर दबाव समूह के रूप में ही परिवर्तित हो पाते हैं। जैसे अधिकांशतः किसानों के हित समूह कमज़ोर हित समूह रहे हैं, इसलिए किसानों के हित समूह प्रायः दबाव, प्रभावी दबाव समूह के रूप में परिवर्तित नहीं हो पाए हैं। इसीलिए अभी भी देश के अधिकांश किसानों की समस्याएं, समस्याओं का समाधान नहीं हो सका है। तो सभी दबाव समूह सरकार पर एक जैसा प्रभाव बना पाने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। तो ये हो गया। अंतिम क्वेश्चन है, भारत में पर्यावरणीय शासन को आकार देने में पर्यावरणीय आंदोलन की भूमिका का विवेचना, विवेचन कीजिए। तो बिल्कुल पर्यावरणीय आंदोलन की शुरुआत भारत में चिपको आंदोलन से होती है 1974 से। तो आप बताओगे कि भाई चिपको आंदोलन का ही प्रभाव रहा कि सरकार ने पंद्रह वर्षों के लिए हिमालयी क्षेत्रों में वन के कट, काटने पर प्रतिबंध लगा दिया। नतीजा ये हुआ कि देश के अन्य भागों में विंध्य, पश्चिमी घाट और अन्य क्षेत्रों में भी वनों की कटाई पर प्रतिबंध लग गया। वन विभाग की स्थापना की गई, वन कानून बनाया गया और इस तरीके से पर्यावरणीय शासन, एनवायरमेंटल गवर्नेंस, यानी शासन में पर्यावरण के महत्व को ध्यान दिया जाए, इसकी शुरुआत 1970 के दशक में पर्यावरणीय आंदोलन से हुई। फिर धीरे धीरे आगे चलकर 1985 में एक स्वतंत्र मंत्रालय बना दिया गया। 2014 में वन पर्यावरण एवं वन विभाग में जलवायु परिवर्तन को भी ऐड कर दिया गया, क्योंकि पर्यावरण के लिए सबसे बड़ी समस्या वर्तमान समय में क्लाइमेट चेंज बना हुआ है। तो जैसे जैसे ये विषमताएं बढ़ती जा रही हैं, पर्यावरण की प्रदूषण बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे पर्यावरण शासन का एक महत्वपूर्ण घटक बनता जा रहा है और एक अच्छा पर्यावरण लोगों को उपलब्ध कराया जा सके, इस उद्देश्य के लिए नीतियां बनाई जा रही हैं, निर्णय लिए जा रहे हैं। जैसे भारत सरकार ने पेरिस समझौते के अनुरूप 2070 तक कार्बन उत्सर्जन को ज़ीरो करने का लक्ष्य रखा है, क्लीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी को प्रमोट किया जा रहा है इत्यादि। तो यही सब लिख देंगे हम लोग। अगला कह रहा है सापेक्षिक वंचना नृजातीय संघर्ष का मुख्य स्रोत है, उपयुक्त उदाहरणों सहित इस कथन को विस्तार से समझाइए। तो सबसे अच्छे जो विचार हैं, सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल है वो हमारे यहाँ नॉर्थ ईस्ट का है। तो नॉर्थ ईस्ट का एग्जाम्पल लेकर के हम इसे अच्छे से समझा देंगे कि जो नृजातीय संरचनाएं हैं, नृजातीय समूह हैं, उनमें एक दूसरे के प्रति अविश्वास की भावना, एक दूसरे के संसाधनों पर कब्जा करने की भावना, एक दूसरे के प्रति संवाद स्थापित करने में दूरियां, ये सब ऐसे कारण रहे हैं जिन्होंने नृजाति समूहों के बीच दूरियां उत्पन्न की हैं। लेकिन यदा कदा जब इन नृजाति समूहों के बीच अपनी आर्थिक गतिविधियों को या सामाजिक गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए इन समूहों में आपस में इंट्रैक्शन, अंतराकर्षण की स्थापना होती है, तो चूंकि परस्पर अविश्वास पर आधारित संबंध रहे हैं, इस कारण से और परस्पर अविश्वास संसाधनों के समान न होने या संसाधनों के असीमित संसाधनों के असमान वितरण के कारण भी रहा है, इसलिए अपने संसाधन खोने के भय से या अपने संसाधन पर कब्जा हो जाने के भय से एक दूसरे को अविश्वास की नज़र से देखते हैं और यही कारण है, या अपने हितों की अनदेखी ना हो जाए, अब हमारे हितों की उपेक्षा ना हो जाए, इस अविश्वास की नज़र से देखते हैं। इसलिए प्रायः सौहार्द, नृजाति समूहों में संपर्क होने पर प्रायः सौहार्द के बजाय संघर्ष जन्म लेता रहा है। जैसे नगा कुकी संघर्षों में 2000 से ज़्यादा लोग 1990 के दशक में मारे गए। अभी जब मैतेई को जनजाति का दर्जा देने के लिए विचार करने की बात हाईकोर्ट ने कही, तो कुकी जनजातियों और मैतेई के बीच संघर्ष, खूनी संघर्ष ने जन्म लिया। तो ये एक तरीके से सापेक्षिक वंचना का उदाहरण है। अगला कहता है पंचायती राज व्यवस्था में ग्राम सभा एक ऐसा मंच है जो लोगों की सामूहिक बुद्धिमत्ता, आकांक्षाओं और इच्छा को अभिव्यक्त करता है। टिप्पणी कीजिए। हाँ, क्योंकि ग्राम सभा कोई प्रशासनिक इकाई नहीं है, कोई राजनीतिक इकाई नहीं है, कोई शासी, कोई गवर्निंग बॉडी नहीं है, बल्कि ये गांव के लोगों का एक समूह है। और गांव के लोगों का ऐसा समूह है जो गांव के लोगों को इस बात के लिए अवसर देता है कि वे आपस में एक जगह इकट्ठे हों, गांव के विकास के लिए चर्चा करें, पंचायतों के कार्यों पर निगरानी रखें, पंचायतों से सवाल जवाब करें, पंचायतों पर नियंत्रण कर सकें, गांव का विकास कैसे होगा, स्थानीय संसाधन कौन से हैं, कैसे संसाधनों का संरक्षण किया जाए, वनों का संरक्षण कैसे किया जाए, स्थानीय संसाधनों का सदुपयोग कैसे किया जाए, इन सारी बातों के विषय में एक विचार विमर्श का मंच है जहां इन आधारों पर बौद्धिक विमर्श हो सकता है। लोग अपनी आकांक्षाओं, आकांक्षा क्या होगी, हमारा गांव विकसित हो, लोग अपनी आकांक्षाओं के अनुरूप, अपनी इच्छाओं के अनुरूप अपने विचारों को मूर्त रूप दे देने के लिए विमर्श कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। तो ये एक विमर्शी लोकतंत्र का भी साधन है, एक उदार लोकतंत्र का भी साधन है, जहाँ पर लोग बैठ करके और अपने ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान के लिए एक प्रभावी चर्चा को जन्म दे सकते हैं। टिप्पणी करना है, किंतु किंतु हम बताएंगे कि किंतु व्यवहार में ग्राम सभा एक शक्तिशाली मंच के रूप में व्यवहार में सिद्ध नहीं हो सका है, क्योंकि लोगों ने इस प्रकार की सक्रिय और सकारात्मक जागरूकता का परिचय नहीं दिया है। यदि लोग सक्रिय और सकारात्मक जागरूकता का परिचय दें तो निसंदेह ग्राम सभा एक ऐसे मंच के रूप में प्रकट होगा जो लोगों की सामूहिक बुद्धिमत्ता, आकांक्षाओं को सही तरीके से अभिव्यक्त कर सकेगा और ग्राम स्वराज के संकल्प को, आदर्श शासन के या अच्छे शासन के, गुड गवर्नेंस के संकल्प को साकार कर सकेगा। तो ये बहुत कम समय में मैंने इसको करने की कोशिश की है, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लगता अगर हम लोग और ज़्यादा डिटेल में और आराम आराम से डिस्कशन करते तो कम से कम दो ढाई घंटे लगते एक पेपर को सॉल्व करने में। इतना लंबा वीडियो ना देखना पड़े, कम समय में टू द पॉइंट जो हमारे आंसर की रिक्वायरमेंट थी, केवल टू द पॉइंट हम लोग डिस्कशन करें, बाकी पढ़ते तो क्लास में हैं ही, तो इसलिए टू द पॉइंट डिस्कशन करने के लिए हमने इसको संक्षेप में रखा कि जो आंसर की डिमांड है बस उस पर टू द पॉइंट हमने फोकस किया और टू द पॉइंट हमने चर्चा की है। तो जिन बच्चों ने क्लास किया होगा वे आसानी से समझ रहे होंगे, देख रहे होंगे कि जो क्वेश्चन पेपर आया है वो क्लास नोट्स के बाहर का नहीं है। अगर आपने क्लास नोट्स को अच्छे से रिवाइज़ किया है, क्लास नोट्स को अच्छे से पढ़ा है, तो ये क्वेश्चन पेपर आपके लिए था और आप अच्छे से इसका आंसर कर सकते थे। ऐसे ही क्वेश्चन फिर आगे भी बनेंगे, क्योंकि सिलेबस वही है, सिलेबस का दायरा वही है, पूछने का दायरा वही है, इसलिए हमने इतने कॉम्प्रिहेंसिवली हम लोगों ने क्लास नोट्स को कवर कर रखा है कि अगर क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो दायरा वही होगा। लेकिन हाँ, क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम हो रहे हैं, क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन को समझने की कला आपको विकसित करनी होगी। अगर क्वेश्चन को समझने की कला आप विकसित कर लेते हैं तो रिजल्ट आपके हाथ में है। अगर क्वेश्चन समझने की कला आप विकसित नहीं कर पाए तो फिर पढ़ा हुआ भी आप लिख नहीं पाएंगे।
और क्वेश्चन समझने की कला और आंसर करने की कला ये रेगुलर प्रैक्टिस से आती है, निरंतर अभ्यास से आती है। इसलिए पढ़ना है, खूब रिवाइज करना है और खूब रिवाइज करने के साथ साथ खूब प्रैक्टिस करना है और अंततः मैक्सिमम नंबर गेन करना है। अपने आप गेन होगा, उसके लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं होगी। तो इस वीडियो को लंबा ना करते हुए आज की चर्चा को यहीं विराम देते हैं। फिर इसके बाद ये फर्स्ट पेपर था जो हम लोगों ने फटाफट डिस्कशन किया है, इसी तरीके से फिर हम लोग सेकंड पेपर का भी डिस्कशन करेंगे। Thank you, thank you so much.